हाई फ्रेंड आज हम बना रहे एक हजूरी इसे हैदराबादी लॉज भी कहते हैं बहुत क्रिस्पी करारी बनती है आप इसे एक महीने के लिए बना करके रख सकते हैं बिल्कुल भी खराब नहीं होता है तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं इसे बनाने के लिए हमने 800 ग चुटकी हम खाने वाला मीठा सोडा डाल रहे हैं और इसमें हमने थोड़ी सी सौफ डाली है आप एक चमच तक इसमें सौफ डाल सकते हैं इसे हमें अच्छी तरह से एक बारी मिक्स कर लेना है और इधर हमने 100 गराम घी को थोड़ा सा मेल्ट कर लिये थे ताकि इसका मौईन अच्छे से हम लगा सके यह जो खजूरी हम बना रहे है एक दम परतदार बन करके त्यार होगी में ट्रिक है इसका आटा कैसे गुद जाए तो देखिएगा अच्छी तरीके से तो इसमें थोड़ा थोड़ा करके घी मिलाएंगे और अच्छी तरह से इसे हमें मिक्स कर ले तो देख लीजिए यहाँ पर यह अच्छी तरीकी से मिक्स हो गया है इस तरह से लड़ू आपका एक बार में बंद जाना चाहिए तो चलिए यहाँ पर हमने लिए 400 ग्राम चीनी और इसमें हम 6 हरी इलाइची डाल रहे हैं और इसे डाल करके हम पीस लेंगे और यह जो ची nisaniiden बिकाद कर और यहां इका thi हाँ मार gelir आपको सिर्फ मिक्स करना है तो यहां पर करीब यह कप से डेर कप के आसश्फास की सानी लगा था और यह कम ज्यादा हो सकता के ओपर देख लीजिया इसे हमने लेया और मैं बताती हूं यह अंदर से कैसा होना चाहिए एकदम टाइट डो है और यह देखिए इस तरह से जो है इसके पड़ते दिखनी चाहिए देख रहे हैं आटे का तो यह अच्छी तरीके से आप एकदम रोटी के जिए सम्मत गुदिए मिक्स करके और आप इसे गुद लीजे थोड़ा सा एक इसका हम बड़ा सा पेरा तोरे हैं यानि इतना आटा में हमने तीन पेरा तोरा है बड़ी बड़ी साइज का यहाँ पर कुछ भी आप मैदा वगेरा आटा नहीं लगाना तेल वगेरा आप चाहे तो लगाtechnा मैंने तो कुछ भी नहीं लगाया है यह इजी से बेले जाते हैं देख लीजे इसक तो इस तरह से इसका प्रिय। से पतला रखने मांतों उत्व को शाद यहां तो फ्राइक नहीं हो। कमेंट करके जरूर बताईएगा क्योंकि हम लोग तो इसे खजूरी और लॉज के नाम से जानते हैं हो सकता है आपके रिया में ये किसी और से नाम से भी जाना जाता हो तो इधर हमने लो फ्लेम पर तेल चरहा दिया था गरम होने के लिए मेडियम गरम तेल होना चाहिए मेड धाने से पलटिये एदम जोर जोर से मत हिलाईएगा और इसे फ्राई होने में कम से कम आठ से दस मियट का टाइम लगता है मेडियम टू लो फ्लेम पर तो ये देखे हमारा खजूरी फ्राई हो चुका है इसी तरह हम बाकी के बचे खजूरी को भी फ्राई कर लेंगे और इ कर वे